एक मोनोपॉली स्टॉक के बारे में बात करने हैं दोस्तों आप देख सकते हो पिछले एक साल में ये शेयर लगबग आप देखिए 30 परसेंट डाउन चल रहा है लगबग ये शेयर देढ़ हजार के उपर ट्रेड कर रहा था दोस्तों 1573 रुपीज पर वहां से ये अभी 1000 रुपीज का लेवल टच कर चुका आप देख सकते हो इसने लो बनाया था 980 रुपीज का और इसका 52 भी खाया 1600 रुपीज का तो आप देख सकते हो ये जबर्दस्त क्रेश हुआ है ये शेयर और ये कंपनी लॉंग टम में आपको मल्टिवेगर रिटन दे सकती है और ये म लगबक 14600 परसंट 1600 मेंस आप देख सकते हो लगबक 1500 परसंट के भी उपर के रिटन अपनी इंवेश्टर को बना के दिये थे इसने और आप देख सकते हो आभी गिरते गिरते ये शेयर आभी आप दीखिए कहां पर आ चुका और आभी देखिए फिर से इसमें गिरावट ह चल वहें दोस्तों और इस कंपणी का नाम है CDSL यह कंपणी मोनोपॉली स्टॉक है दोस्तों आप सभी को पता है मोनोपॉली कंपणी है और यह कंपणी आपको लॉंग टम है अच्छी बेल्ट क्रेट करके देख सकती दोस्तों क्योंकि इनके ऐसे कोई आज सच कॉम्पेट रहेगा तब तक इनका बिजनस चलने वाला और इनके पास जबर्दस्त कस्टमर बेस है और यह भी एसी ने थोड़ा सा ओफस की न्यूज की वज़े सी यह शेर गिर रहा है दोस्तों आप सभी को पता है भी यह भी 2.5 परसंट टेक बेचने वाला है वह भी ओफस के त्रू वह भी देखते दोस्तों पर 순ग सथी डियरा सवने क्रॉस करदी दोस्तों एक्ट करोड अकट्व क्यों क्योथ याप प्रिक डिमेट अकाउंट बीकंफ यह फदिशन से आगे चलके अच्छी रिटन बनाने वाला है तो आपको बस patience के साथ बने रहना है अगर यह शेयर आपके पास है तो क्योंकि monopoly stock है और यह company growth होने ही वाली है दोस्तो आगे चलके share गिरने में दो रीजन है दोस्तो CDSL share गिरने के लिए दो रीजन है एक तो इनका OFS अभी BSC 2.5% stake बेचने वाला है दोस्तो CDSL में तो वो भी OFS के तुरू इसकी वज़े से OFS आएगा तो discounted price पे आएगा तो इसी वज़े से और थोड़ा सा adjust हो रहा है share और दूसरा है दोस्तो 16% इनका December 22 में इनका मुनाफ़ा गिर चुक है दोस्तो 16% से इनका मुनाफ़ा गिर चुक है इसकी वज़े से दो रीजन है यह share गिर रहा है मगर comeback जरूर करेगा दोस्तो यह share तब यह जबददस्त रैली करेगा OFS जाने दो अगले ती माही तक अगले ती माही के result तक यह share जरूर रैली करेगा और रिजल्ट के बाद तो जरूर रैली करेगा यह share दोस्तो और आप देख सकते हो बीएस तो अफलोड 2.5% स्टेकिन सीडियसल भाया OFS जरूर तो इसकी OFS का भी थोड़ा सा सेंटीमेंट है इसकी वज़े से यह share गिर रहा है दोस्तो अभी लास्ट मन्त यह 11% गिर चुका है दोस्तो तो कोई टेंशन लेनी की जरूरत नहीं है दोस्तो 500-600 रिटन देने के बाद कोई भी share थोड़ा सा तो करेक्ट हो ही जाता और जिसने भी लोवर के खरीदा है वह अभी अच्छे खासे रिटन एंजॉय कर रहा है तो अगर आप लॉस में हो तो आप औरेज करने की कोशिश कीजिए डरने की जरूरत नहीं है दोस्तों आप देख सकते हैं और सिमिलर सिमिलर तो गोल्ड माइन आप देख सकते हैं गो संकोज बिना डर इस शेर को अपने पोट्पोलियो में होल्ड कीजिए वो भी लॉंग टर्म आपको डरने की कोई जरूरत नहीं इस शेर में कंपनी का मार्केट कैप देखे 10462 करोड तो यह मिड कैप स्माल कैप ऐसे बोल सकते इसको और डिविडेंट इसको स्माल कैप कंपनी भी पकड़ लीजिए कोई प्रॉब्लम नहीं है मगर यह मोनोपॉली स्टॉक है इतना याद रखिए दोस्तु इह मोनोपॉली कंपनी इ वाला और यह कंपनी ग्रो होनी ही वाली है तो विदाउट इन डाउट आप इससे होल्ड कीजिए अपने पोट्पोलियो में और इसका फेस वाल्यू अभी दस है दोस्तु यह फ्यूचर में स्प्लिट बोनस दे सकता है अभी इतना महेंगा नहीं हुआ यह स्टॉक और नाम दिखाई देगा आपको शेर होल्डिंग पैटन में अभी हमाते दोस्तों कंपनी के रिवेन्यू पे आप देख सकते हो कंटिनियूसली कंपनी का रिवेन्यू ग्रो करते जा रहा है अभी येरली देखोगे तो और येरली नेट प्रॉपिट भी देखोगे तो सकते डिसेंबर 22 में 151 करोड का रिवेन्यू जनरेट किया सप्टेबर 22 में था 148 और जून में 140 मार्च में देखोगे तो 136 डिसेंबर 21 में था दोस्तों लगवग 151 करोड तो 151 से 141 बस 10 करोड का गया पे दोस्तों इतना कुछ बड़ा इनका रिवेन्यू ये नहीं डेट फ्री स्टॉक है और प्रॉपिटेबलिटी देखिए ठीक है प्रॉपिटेबलिटी में भी थोड़ सी डाउन आये इनकी रिजल्ट तो अगले कौटर में अगर ये कंपनी अच्छे रिजल्ट पीश करती है तो और जबर्दस तेजी कर सकता है ये स्टॉक बस आपको 25.6% फाइस बचे हुए अभी हरो डिए इस ने भर भर के माल करी दैट 25.6% डिए दोस्तों और बाकि तो पूरी पब्लिक ही पब्लिक है दोस्तों 45.7% पब्लिक ने बहुत माल उठा रहे है कोई बात नहीं है दोस्तो एक दिन ये कंपनी पब्लिक की भी हो सकती है वहरा ऐ यह कि तो भी होटीज कर रहेका को 就के सब्सक्रंट्रों में देखो है तो यहां पे कॉम्पार यहां इता को घ्रमक तेसं सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कामने टॉर्बिकशन ही और यह monopoly stock है दोस्तो market में अभी के लिए नसडील में अगर आपको invest करना है तो grey market के थिरूँ invest करना पड़ता है और वहाँ पे वो शेर अभी भी महेंगा ही चल रहा है दोस्तो अगर चेक करोगे तो आपको मिल जाएगा गूगल पर और cdsl लिस्टेड कंपणी आप ग्रे मार्केट की चक्कर में पढ़िए मत अभी लिस्टेड कंपणी है अच्छे का से correction में मिल रही है तो इस correction का फायदा उठाए इसमें invest कीजिए और patience के साथ बने रही है यह कंपणी